Hello guys, welcome back to my another video. आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है क्योंकि आज जो मैं बनाने वाली हूँ वो मैंने पहले कभी नहीं बनाया, इसलिए थोड़ा नर्वस भी हूँ यार। तो आज मैं बनाने वाली हूँ छोटा सा प्लांटर जिसमें हम पौधा भी लगाएंगे और हम उसे कहीं डेकोरेट करने के लिए भी लगा सकते हैं। तो भाई फिर देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है ये मिट्टी का छोटा सा एक पॉट और उसमें मैं क्ले की मदद से इसका बेस बना रही हूँ ताकि ये इजीली टिक पाए और इधर उधर लुढ़के ना। इसे फेविकॉल की मदद से आपको पॉट पर लगा लेना है और थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर थोड़ा फिनिशिंग भी दे देनी है ताकि काफ़ी नीट एंड क्लीन लगे। यहाँ पर मैंने एक छोटा सा होल भी कर लिया था ताकि प्लांट के लिए प्रॉपर वेंटिलेशन बना रहे। उसके बाद मैं यहाँ पर फेविक्रिल का जैसो ले रही हूँ। जैसो का कोट किसी भी चीज़ पर करने से उस पर जब हम कलर्स करते हैं ना तो वो बहुत ही ब्राइट दिखता है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले जैसो का कोट करूँगी ताकि हमारे जो कलर्स हैं वो काफ़ी निखर के आएँ। वैसे मैं इसे बनाने के लिए बहुत दिनों से सोच रही थी, लेकिन आज मैंने सोचा क्यों ना आज इसे एक ट्राई तो बनता है भाई। तो मैंने यहाँ पर अपना जैसो का कोट कंप्लीट कर लिया है। अब हम जो करने वाले हैं, क्या आप गेस कर सकते हो? जी हाँ, अब हम इसे रंगों से सजाने वाले हैं। तो आप अपने मनपसंद कलर से इस पर डेकोरेशन कर सकते हैं, जैसी भी डिज़ाइन आपको पसंद है आप उसे इस पर बना सकते हैं। आप चाहे तो फूल पत्ती बना सकते हैं, आप कोई ट्रेडिशनल आर्ट भी यूज़ कर सकते हैं। मुझे तो भाई कलर्स बहुत पसंद है तो मैं इसे काफ़ी रंगीन बनाने वाली हूँ। कलर करने के लिए मैं इसमें acrylic colours का यूज़ करूँगी क्योंकि वो काफ़ी ब्राइट दिखते हैं। वैसे आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर सबसे पहले मैंने येलो कलर किया है। देखिए कितना ज़्यादा ब्राइट और सुंदर दिख रहा है यार, अभी से बहुत अच्छा दिख रहा है। तो तो येलो कलर कंप्लीट हो चुका है। उसे थोड़ा क्यों ना और रंगीन बनाया जाए। तो अब हम यहाँ पर कर रहे हैं ऑरेंज कलर। येलो और ऑरेंज का कॉम्बिनेशन और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इस पर कलर करते वक्त हमें थोड़ा सा फिनिशिंग का ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि अगर फिनिशिंग बिगड़ेगी तो शायद दिखने में थोड़ा कम अच्छा लगे। तो इसी के साथ हमारा ऑरेंज कलर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसके बेस पर ब्लू कलर कर दे रही हूँ। ब्लू कलर मुझे बहुत पसंद है, मेरा फेवरेट कलर है ब्लू। वैसे आपका फेवरेट कलर कौन सा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ब्लू कलर कंप्लीट होने के बाद भी थोड़ा सा मुझे बेसिक सा ही लग रहा था। मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा सा और डेकोरेशन की जाए। तो मैं इसमें थोड़ा सा और कलर्स और थोड़ा सा डेकोरेशन यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर मैं ग्रीन कलर यूज़ किया है मैंने, इसमें एक और लाइन ग्रीन की डाल रही हूँ इस तरह से।
हम्म वैसे थोड़ा सा अब कॉन्फिडेंस आ रहा है कि अब शायद अच्छा बनेगा ये। आपको कैसा लग रहा है ये कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगे तो भाई लाइक तो बनता है ना। यहाँ पर मैं ब्लैक कलर की मदद से ये एक आर्ट फॉर्म बना रही हूँ जो काफ़ी पुराने ज़माने में यूज़ होता था। वैसे इस आर्ट फॉर्म का नाम क्या है आप लोग को पता है क्या? अगर पता हो तो यार मुझे ज़रूर बताना। इसी के साथ हमारे डिज़ाइंस कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर मैंने बहुत सारे रंगों का यूज़ किया है। इसके बाद मैं इस पर वार्निश कर दे रही हूँ। वार्निश से ना इस पर एक अलग ही शाइन आ जाती है और हमारे कलर्स भी सिक्योर हो जाते हैं, बाद में ख़राब नहीं होते। भाई साहब बहुत ही बढ़िया लग रहा है ना। इसके बाद मैं इसमें प्लांट लगाने वाली हूँ। मैंने मम्मी से बोला प्लीज़ आप अपने गार्डन से इस पर छोटा सा प्लांट लगा दीजिए। मम्मी ने सबसे पहले इसमें कंकड़ डाले, उसके बाद गार्डन सॉइल से इसको फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पर मैं मनी प्लांट लगाने को बोला था मैंने। छोटे छोटे मनी प्लांट्स की कटिंग करके हम इस पर लगा देंगे क्योंकि मनी प्लांट बहुत ही इजीली लग जाता है। मेरी मम्मी को ना यार गार्डनिंग बहुत ही ज़्यादा पसंद है, तो इस प्लांटर को देख के वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो गई, उनको तो बहुत पसंद आया। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसा लगा, क्योंकि भाई इसे बनाने में तो बहुत मेहनत लगी है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप आगे और क्या देखना चाहते हैं और ये वीडियो आपको कैसी लगी। इसी के साथ आज की वीडियो को मैं एंड कर रही हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। हाँ।